असलों अलगीकुम मेरे बाइए दोस्तों आज का जो हमारा लेक्टर है वह एक लास मैट्रिक के मैद के इनफ़र्मेशन हैंडलिंग के चेप्टर का लेक्टर नमबर त्री है यहाँ पर मैंने लिखा अभी इनफर्मेशन हैंडलिंग number of observations falling in a particular class is called class frequency है इसको frequency भी कहते है इसको हम denote करते है F से सही इसका मतलब क्या है कि किसी particular class में जैसे चार classes है एक दो तीन चार इसमें जितनी observations आ रही है वो उसकी क्या होगी frequency साहिए यहां मेंने frequency का column बना है अब पहली observation के 60 60 कौन सी क्लास में आ रहे 65 दूसरी कुलास में 66 भी दूसरी क्लास में आ रही। च्के सउस्टीज़ कि एड़ास कि diferen आ क्लास में आइ है। ए क्ल wonder बाच क्लास के सहिट है। दूसरी क्लास में युए रिवा पास यहां प्यारे 69 तीसरी क्लास में आगा 70 70 वी तीसरी क्लास में आगा 63 पहली क्लास में और 64 जो है वह हमारे पास ुक यहां प्यारन और 63 जो है वह हमारे पास वह व्य Цुष यह में पूस्क हों प्रिकेंश 6 प्रिप्इन से इसकित फ्रिःफा त्रिक्वेंसी 3ий इसकी रशा से इसकी फ्रिक्वेंसी 3이 चेक करने के तरीका है कि क्या हमारी फ्रिक्मेंसी स्वाइए कि नहीं है उसका तरीका ही यह होता है कि इन सब को टोटल रुप और गिनों के विए इस नंबर्स के बराबर आ रहा रहा है कि नहीं जैसे इस सब कर टोटल हमारे पास बने पांच और जैसे ग्यारा ग्यारा उर तेन ग्यार उरतीन 14 14 और वन इन में हमारे पास टोल 15 और इस नंबरस को और लेता है यह कितने एक दो तीन चार पांक छे साथ आट नहों 10 11 13 14 15 मतलव हमने जो टोटल नंबर उफ रिक्वेंसी लगाई है हों हमारी कर्एक्ट है सब्सक्राइब तो यह एक लादिया हमारे पास क्लास फ्रिक्वेंसी इसके बाद एक और तर्म है हमारे पास जिसका हम फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रिक्विशन कहते हैं प्रिक्वेंसी डिस्ट्रिक्विशन जो बार पास अबता है वह इस दा क्लासिफिकेशन और एलिमेंट्स और डेटा सेट जो हमारे पास डेटा होता है जो डेटा सेट यानि है अगर मैं क्लासिफिकेशन करूं क्लासिज बनाव जैसे आप इसके बनाएं तो यह हमारा क्यलाता है वह फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रिक्यूशन इसके हमारे पास क्वेस्चन भी हैं जो करेंगे तो यह दोनों चीज़ों इसके बाद एक चीज़ हमारे पास आते हैं ग्राफ ग्राफ क्या होता है वह हमारे पास ग्राफ नाम दो लाइने लगाते एक एक सेक्सेज में लगाते एक सेक्सेज हमारे पास सीधी लाइन होती इस तरीके की अरे वाय एक्सेज में लाइन लाइन बाद इस तरीके के दो लाइने लगाते हम और इसके बीच में कुछ पॉइंट करके हम एक डाइग्राम जैसी बनाते हैं इसको हमारा ग्राफ कहते हैं अज़ा इन्फॉर्मेशन हैंडलिंग के 10.1 में जो ग्राफ बनने हैं वो दो तरीके की ग्राफ है एक हिस्टोग्राम और दूसरा है प्रिक्वेंशी पॉलीगॉन सबसे पहले हिस्टोग्राम में यह म nähm kva आथन निकालते हैं class boundary होती है तो इस सारह मैंने पिछले लिक्चर में बताया था तो class boundary और frequency के दरम्यान हम graph निकालते हैं अच्छा यहां पर यह ख्याल रखना है कि values कहां रखना है frequency की value हम y-axis में रखेंगे और class boundary की values हम x-axis पर रखेंगे तो frequency की values क्या है बई वन से लेकर 6 रखें शूरू 1 से हो रहा है अच्छा यहां पर जिस पॉइंट पर इंट्रसेकर होता है यह हमारा 0 होता है तो यहां पर मैं रख देता हूं 6 points वाला देता हूं एक दू तीन चार पांच छे तो यह बंगी है फ्रिक्वेंसी के लिए होगे 123456 शे नहीं रख्लीट निचे वाला वाम अरग लाग्लास बांडरी आप लाग्लास बांडरी अच्छा बांडरी शुलू का से ओर हो है 59.5 दूसरी वेल्यू क्या है वैं 63.5 अच्छा 63.5 दो मर्तबा रहें दो मर्तबा ने लिखना है सिर्फ एक ही मर्तबा लिखना है उसके बाद फिर एगे 67.5 फिर उसके बाद दुबारा अब हमने इस डेटा का हिस्टो ग्राम कैसे बनेगा देखें फ्रीक्वेंसी जो है जो वन फ्रीक्वेंसी ए वन फ्रीक्वेंसी अलाब आपका सोरी वन से नहीं देखना है बल्के यहां से देखना है 59.5 से लेकर 59.5 पे फ्रीक्वेंसी कहां पर है तो 59.5 पर फ्रीक्वेंसी वह 5 है तो मतलब मैं कुछ इसकी सिदाई में यहां पर डॉट लगा देता हूं अच्छा यह जो क्लास बाउंडरी है वह शुरू 59.5 से हो रही है और खतर कहां पर हो रही है 63.5 63.5 तक के लिए फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी के फाइब से तो मैंने दो प्रैंट्स लगा अब इन दो प्रैंट्स को ऐसे जोड़ देने और इसको यहां से इस तरीके से जोड़ देने और यह बन गई हमारे पहली फ्रीक्वेंसी पहली क्लास बाउंडरी के लिए जो हमारे पास ग्राफ अच्छा दूसरा क्या बई डूसरी बाउंडरी जो वह 63.5 से 75.5 तक है और फ्रीक्वेंसी वह उस पे 6 मतलब 63.5 की इस इजाई में अगर हम जाए और फ्रीक्वेंसी 6 त इस इस तरीके से उपर से दोनों को मेंच कर दें और नीचे भी लिए नीचे यहां तक आ जाएगा और यह वाला जो लाएं वो नीचे तक आ जाए यह दूसरी बाउंडरी के लिए इस्टोग्राम बनें अच्छा तीसरी बाउंडरी के हमारे पास 67.5 से शुरू हो रहा है म इसी की लैंड में जो आपर पास पॉइंट हो इसी की लैंड में लेकिन फ्रिक्विंसी के त्री मतलब 67.5 को अगर मैं यहां से लेकर जाओं और 3 मेरे पास यहां पर मतलब कुछ यहां पर बनेंगा सब्सक्राइब और किस हो रहा है सवंटी वंट पैफ पर तो इसी के लैं से जो लास्ट वारी क्लास बाउंडरी है उस लेंटी 1.5 से शुरू हो रही है लेकिन उसके लिए फ्रिक्वेंसी है वन मतलब हमारा कुछ वन की लाइन में आएगा कुछ यहां पर आ जाएगा और 75.5 तक के लिए फ्रिक्वेंसी होई रहेगी यह हमने इस तरीके से यह बन ग 10.1 exercise में भी बहुत सारे histogram बनाएंगे हम तो इसमें दुबारा भी देख लेंगे किस तरीके से लिए तो histogram में हमारे पास यही चीज़ा है अब frequency polygon के से बनता है फ्रीक्वेंसी पॉलिगॉन पूछ इस तरीके से बनेगा यह याद रखना पर कि इस्टोग्राइन फ्रीक्वेंसी और क्लास बाउंटरी के दर मैं बनेगा सब्सक्राइब लेकिन फ्रीक्वेंसी पॉलिगॉन है वह हमारा बनता है वह पॉलिगॉन जो हमारा बनता है वह फ्रीक्वेंसी और मिड़ पॉयंट यानि मिड़ पॉयंट यानि क्लास मार्क जिसको एक्स डणॉटर तो मैंने पिछले लेक्टर में बहुत डिटेव में बता है सब्सक्राण समार्क मिंठेक और फ्रीकुइंसी के इंशे more पैने वाली क्लास की हमने मार्क कॉनिकल दूसरे का दिस दूसरे तीसरे चौटे का निकाल लेते हैं क्लास मार्क के निकालने और अपर क्लास ने में डेनी 67 तो यहां पे नीचे टू से डिवाइड करा दो तो इसका जो अंसर आएगा वह आएगा आप लोगे पास 64 और 67 तो यह आजाएगा वैस 65.5 यह आएगा तो ग्रीवन से चेक कर लेते हैं और 64 और 67 यह बनेगा मैं रबास वन टू में वन ट्री वन वन ट्री वन हाँ से और इसको टू से डिवाइड करें तो क्या है आएगा हमारे पास तू वन जर टू और तू सीज़व वन इतर यह तू फाइज एट एन और पाइंट फाइब लगा न से इसको क्यल्कुलेटर से कर लेना 65.5 यह इसी तरीके से इसका में डारेक्ट बता देता हुए आप लोग निकाल के चेक कर लें तो हमारे पास अभी फ्रीक्वेंसी पॉलिगॉन मनाना है वह बनेगा भई फ्रीक्वेंसी और एक एक स्इसजे यह एक स्पैर मीड है व एक स्वाइंसे टारीके बार देंद हैं वैसे शे तरीके से शेलायने बना धिता है एक दो तीन चार पांक छे वनट थुरी फोर फाइफ सिक्स साही और हमारे जो लाज बांडरी भी शेये 1 2 3 4 तो एक दो तीन चार सही चार प्राइंट सब्सक्राइब आगे करके बना देते हैं यहां पर लिख देते हैं भी 61.5 65.5 69.5 73.5 कुद को एसलिए क्लास बांडरी है और यह इसका depressed heart rate देते हैं इसलिए दो लाइने लगाके दर्मेय देल लगा से इसी तरीके से आप यहREव क्लास बांडरी है और मेड वायग रिण देख डिया दो पॉद्ध कुझर पानडरी है और граф experiment इन एक पर यह दो क्लास बांडरी बना दी पिर उसके बीच में उसका में पर यह दो क्लास बाउंडरी की वेल्यू ने लिखनी सब्सक्राइब अगर व्लाइन भी ना बना तो कोई मसला नहीं लेकिन अपनी असानी के लिए बनाएंगे मैं अच्छा सिक्स्टी वन पॉइंट फाइफ पर फ्रिक्वेंसी देख बिचि रेक्टेंग्ल जैसे शेकल बनेगी लेकिन इसके ख्लास बाउंडरी तक ही बनेगी धिसके रिट पॉइंट जहां और उसके हां की बहुत बेंगा आμया मैंग के बनेगाउंड़ वेल्य क्लास बेंग लिए जया ना निरल्यक्पर एक में strategic यहां तो ऐसे कि फ्रिक् सब्सक्राइब दो दो ग्लास बांडरी की लाइन लगाई नहीं लगाई ताकि हमारे पास जो यह रेक्टेंगल हो हमें पाता चले कि काम में बनने उसके बाद 69.5 की जो फ्रिक्वेंसी वह त्री है तो पॉइंट कुछ इस तरफ आएगा नहीं जाद ओपर चलाएगा जाएगार जाएगा जाएगा अचा और इसके दोबार तो रिक्टेंगल बने याँ और लगार इस तरीगाइज है और कि फ्रिक्वेंसी ये वो है वन ये पुछ यहां पैंग है सब आप इन सब पॉइंट्स को जोईन कर देना है यह जो ने सब पॉइंट से इस तरीके से जोईन कराना है यह पेले को दूसरे से दूसरे को तीसरे से तोड़ा रहे है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आप उक स्केल लीजिए से बिल्कूल स्टेट लाइन बनाना है और तीसरे को इस चोट्य पॉइंट से जोइन करा है अच्छा यह फ्रीक्वेंसी पॉलिगोन के पॉइंट से यह जो लाइन इन लैन को फिर एंड भी करना होता है तो इन इनका इस तरीके से होता है इसका भी एंड होगा तो वो रहाएगा हमारे पास इधा सईका मतलब यह होता है कि यह पहले होता है कि यह जो है यह यह आमारे पास एक और मिट पॉइंट है जिस पहाए के यह खतान रहा और यह दूसरा में मतलब 61.5 और उससे पीछे कोई और क्लास बाउंडरी होगी सभी उस 61.5 एक मिट पॉइंट है उससे पिछले एक और मिट पॉइंट होगा तो उस पर आके यहां पर खतम हो जाए इंको एंड करना जरुता है कि यही जो हमारे पास लाइने बनी है इसी वहूं फ्रीक्वैंसी पॉलिगोंड कहती है यह तो हम लोगता है अब हम अपनी एक्ससाइज शुरू करते हैं तो यह हमारे एक्ससाइज 10.1 का question no.3 है तो इसको ज़रा solve करते हैं के क्याने हैं बहुत प्रिक्वेंसी डिस्ट्रिबूशन मतलब फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रिबूशन बनाने हैं और एक फ्रिक्वेंसी पॉलिगॉन भी बनाना है सब्सक्राइज यानि पुल मिला के अच्छा खासा काम देजिए हैं लोगोंने पहले तो हम प्रिक्वेंसी डिस्ट्रिबूशन को कर लेते हैं फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रिबूशन में क्या करना है वह इसलिए अभी तोड़ी देर पहले भी बताया था क्यों वह जो यह जो अन्गूर्प डेटा है इसको ग्रूप डेटा में कंवर्ट करना है तो यह जो पहला वाला जो कॉलम होता है यह हमारे पास करना था एक लास इंटर्वल सही है अगर टेली मेतogi से हम कर रहे हमारे पास पर नीमार्क्स भी आएंगे सबसे रेक सारा का सारा एक ही टेबल में आजाएगा अब क्लास इंट्रवल सबसे पहला जो काम करने हमने क्लास इंट्रवल का किंप रहिए कितनी क्लास बनेगी उसकी रेंज कितनी होगी साइज वगरा तो सबसे जो मुझकिल यह म mandate का पूर्जम वारा होता है क्लास इंट्रवर्वें का टैबल को फिल या होते हैं फिर बागी जो मनाना वह इतना मुश्किल है वह सबसे असान है क्लास इंट्रवर्वर्ण को बनाने का एक सबसे इजी तरीक है इजी तरीका यह है कि पहले तो आपने रेंज निकालनी है यह तो आप हर उसमें करेंगे जब भी आपको निकालनी के लिए निकालनी करते हैं जो सबसे बड़ी वेल्यू है उसको आम एक नीचे म लिख देते हैं एक्स मैकसिमम- एक्स मीनिमम के लिए नीचे 0 यानी नॉट का साइन डाल देते हैं मैक्सिमम मैं से मिनिमम को मैनस करना अब इस पूरे डेटा में देखना वे मैक्सिमम कौन सी वेल्य यह तो 25 इस बड़ी मुझे नजार आ रही है इस वाग वो 25 और इस पूरे डेटा में अगर देखो यानि रेंच वहारे पास 24 आगे ay अब number of classes यानि कितनी classes बनेगी आ वह में कितनी लाइन ने बनाओ जो इसके रहे ओस्ट वह फार्मूला होता है हमारे पास बैस डिवाइड़ बाई है एच क्या थी पर हमारे पास लाइस इंटर्वार जो ट्लास की साइज होती थी वह लिखते थे जो साइज होती थी लेकर अगर हम खुद कंसिडर करने होती है लेकर अगर हम खुद कंसिडर नहीं कर पारे तो इसके लिए असान तरीका जो एन है एन मतलब क्या है यह जितने भी नंबर्स है यानि इस सब को काउंट करो जैसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नोव दस ग्यारा बारा तेरह चल्दा पंद्रह सोला सत्रह अटारा उन्यस वीस इकिस बाइस तैस चोविस पच्छिस टोटल पच्छिस नंबर्स है इस रूट आएगा हमार पास 5 तो हम लें एच की जगा 5 रख दे रहा है अगर हम खुछ से कंसिडर नहीं कर पा रहे तो एक यह तरीका भी होता है टोटल नंबर को काउंट करो उसका रूट लगा जो आंसर आएगा उसको नीचे लिख दे रहा है अचा कभी का बार आंसर करेंगे 5 से तो इसका अंसर फॉर पॉइंट सम्तिंग आएगा जैसे अगर यहां चेक कर लेते हैं 5 को डिवाइट के 24 से तो यह आएगा फॉर फॉर से प्वेंट लगा है तो यह यानि यह आ रहा है हमारे पास 4.8 अब 4.8 ले लिखेंगे हम हम बोलने लिए यह अप्रॉक सब्सक्राइब अगर आ रहे तो प्रेंट से आगया वाली वेल्यू लेंगे प्राइंट से पीछे जो वेल्यू होगी ना उसको एक प्लस कर दे रहे जैसे फॉर ना फॉर नहीं लेंगे फाइफ लेंगे अब मतलब नमबर ओफ लासे अमारे पास फाइफ बनेंगी यहां अगंडा देतां हूँ एक दो हें में चार और यह पांच टीन चार पांच साथ है पांच बनेंगे जसा में आपने सबसे पहले है वह पास हमारे पास वन है और वन के बार आप लोग ने यह हमारे पास एच की वेल्यू इसको प्लस कराते जाए है यानि वन में 5 प्लस किया तो six तो इसी तरीके से यहां पर फिर में लाइने लगाते हैं और इसकी दूसरी वेल्यूस भी लिखते हैं वन से शुरू हो रहा है कहां पर खत्म हो रहा है तो यह जो दूसरे का जो शुरूआत है ना उससे एक नमर माइनस कराओ इसका है स्कूल करेंगे तो यहां पर फाइफ पर हो ना तो 5 सफ में यहेंड करता जाना से था फीडिल्प्लस 15 प्लस 15 25 यह bin गए हमारे पास अब देखना है लिए वे सबसे चोटी मिलीव तो हमारे पास वहाँ पर है ऑच्छाना वहमारी क्लासित सभी बनी है अगर इसमें कोई बेलियव हो जो यह जो इस पूरे में नहीं आ रहा लगக्य में बना है अचा, अब से बाद लगाने हमने टेली मार्कस और त्हुति के लाइन या लगादेगी है सिस्टीन किस तो याहा कर रहा है अब माल्यें वासरे शोगे अब स्वव्त आरा सो यह हमारे पीजम ऐन वारे देन जेंड और साथ मेर है तइस वहीं मेर एन एस दिसना स्वाडस वह टाहर रहा ह। और छेश्टन वंपर वाले मेंए ठुटीन Ride है इस वाले में ट्वंट स्ट्री सिए मैगा फिर फोह इस वर स्ट उदेख सार्डे सपस्थ तो इस में आई लेकिन अब पाक्रेट है कि यह लائन कितनी हो इस डाइद उस तरीके से लीए यह जो होगा यह इसको इस तरीके से मतलब अब यह पांच का पेर बन गया है सब्सक्राइब फाइफ के लिए फिर एक और लाइन आजए हर पांच पर लाइन के आने पर हम इसको इस तरीके से कर दें नहीं तो बहुत कंश्यूजन हो जाती है पर लाइन जब आएगा चार लाइन उगा जब पांच वी आएगी तो इसको इससे करके बना देने एकदम जैड जैसा बन गया फिर उसके बाद दुबारा लाइन शुरूर कर देंगे तो लग गया तो उसका फाइफ फाइफ भी इसी में आ रहा है अचाहिए हमने फाइफ के छी कि में आफ़ी चाओ पुरह पांच इस तरिके से लाइन आएगी तरटीन आजारे टर्टीन भी यहां पर चांप फिर सेवंटीन प्रुम सेवन्टीन जाल आएगा कि ए एआ C फुमने ऑसको ऑग़िंस एंटर चैनल साव्म तोम्त प्रिक्वेंसीशन पांच और एक इसके फ्रिवंची फोर प्रिवंची को चलिए इसकी तू पॉर आइप सभी आइँ पांच च्छेक करने को हमारा यह जो डिले मार्क से यह सही बनान कर लें तो यह तोaler प्रिवेंची को काउंट कर लियते हैं यह जाए है पाउच पांच 10 और 10 और 12 12 12 12 और 6 18 18 और चाल और शाथ 25 मतलब टोटल नमबर जो ते वह भी 25 है तो मतलब हम्हारी जो फ्रीक्वेंसी है वो कुल मिलाके सही आप अच्छा इसी तरीके से हमने अब मेड़ पॉइंट निकाल जाए मेड़ पॉइंट के लिए एक फार्मॉल है वह सब को पता है एक इस इक तो लोवर लिमिट प्लस अपर लिमित अपन टू लोवर लिमित यह पहा है वह बेह वाली की लिमित वन अपर लिमित फायव नीचे तू यहाह जाकिया 6 . तू वाले रहा है इसकी नमैंटोब पॉ doet दिक्रेसे डेना मारियो पस्तूल में है तुसे डिवाय ऐको तो ते रहेंगे ही थीढ गॉप से डिवाय करेंगे तो रही आयगा तो तू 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 को तू को तू तू है यह आ गए हमारे पास टेली में तर आप इसके बाद हमने इसको करना भाई लिस्टिंग मेंटर्ड से सब्सक्राइब तो लिस्टिंग में हमने लिस्टिंग में भी बिल्कुल सेम टू सेम है लेकिन इसमें सर्फ एक चीज चेंज करनी होती है वह जो चीज चेंज करनी है वह यह टेली मार्क्स को अटा के हम यहां पर एंट्रीज डालते हैं कि बाकी फ्रिक्वेंसी और मेंड़ पॉइंट वैसी रहेगा है कि सब्सक्राइब कि टेली मार्क्स को अटा के हम यहां पर एंट्रीज डालते हैं आपयों अग्जाएं हटा के लिग देते हैं इसको डाएरेक ड्रीक्वें यह खेंपयार जुआ कि लगाती है एंट्रीज में लाइन लगाई थी ना एंट्रीज में एक्चूल नंबर आता है टेली मार्क्स में लाइने रहाते हैं एक्षोन्ब मारा जैसे फाइसिव्स माइर वह थी ग्रास में तो इस देख में ये रिखेज़े है तो हीं हिए साहएम खाल टीक ही बाइसस हैी इस वाले में और है कि 12444 ती वन जैने वो इस वाले म्हाजा शुआ गजा गए , कि प्लटी तरीपी कि वाले में आलेजा गए एस तारीक से ट्वेर्टी पूर एक हमारा पास इस वाले में आ जागा तो यह त्री जो हो हमारा पास उपर चला जाएगा तू भी उपर चला जाएगा फाइव दुबारा आगया तो दुबारा भी लिखना है इसको इलेवन 11 इसमें आगा 7 7 इसमें आगा 25 25 इसमें आगा 13 इसमें आगा 17 इसमें आगा 2 वाले में आगा 6 6 इसमें आजागा 7 इसमें आजाएगा और 9 इसमें आगा तो यह हमारे पास लिस्टिक में तरह रहे हैं अगर कोई गलती हो तो सही करने का बाकी तरीका यहीं से का यहीं सब्सक्राइब वाया हैं जालते हैं और अनल्द आपका बना को कि तैली में ड्लाइन है रगाते हैं से अचा यह चीज़ आपने कर लिए कि आप लिक्त आप लक़िए उसके लिए अलग से बना रहाए यह चीज़ विज़ और और Mid points भी आगे Frequency भी आगे Class frequency अब जो हमने बनाना है तो 접 fif frequency, Polygon बनाना है US ही तो मिनके ज़ब सवाब मिटा देता हू dig upfront यहाली साइड frequency, Polygon हम आप भीद भीड़ाएंगे Frequency'd Payment के लिए इक Y axis बनाए 1 उड़4 ऊप्वाऍड, एक X axis बनाए है और सबको पता है फिरिक्वेंसी पॉलिगोन किस-किस के दर्में बनता है फ्रीक्वेंसी और मिट पॉइंट के दर्में तो फ्रीक्वेंसी कितनी है वाई शूरू हो रहा है से। एंड का पर हो रहे है रहा हुआ है व्तलब साचलय नहीं लगाई देते हैं छिर्म एक दो तीन चार्व पांच छी साथ एग दो तीन किसा ना प्रेंसी प्रेंट प्रीक्वेंसी को इस प्रेंट पहें एक सके थे ठीक्रास बांडरिस के बना दिया गरो ग्षेतर आसानी के लिए से दो क्लाज काम्डरी। इतर कंशось बांडरी पर मिट पॉइंट भांडरी घारत कर थे टीम फिर अक्तित्री अगर थे चैप blijत आप एक्स अगर 3 है तो f है 7 मतलब प्वाइंट कुछ यहां जाके बनेगा यहां पर सही है और एक्स अगर 8 है तो 6 है f6 है तो प्वाइंट कुछ यहां बनेगा यहां सही है फिर तो इक्स अगर 13 है तो f है 5 तो इस अगर इतीन है तो फ्रिक्वेंसी है तो यह आदेगा इदर और एक्स अगर 23 है तो फ्रिक्वेंसी है 5 है अपर दुबारा हवाइट पर जा रहा है तो यहां पे इस तरीके से आए सब्सक्राइब के लिए हम भी बना देते हैं अच्छा वह तो अब क्वाइंट्स बनाने के बाद इसके लिए इस्टोग्राम की तरह इस तरीके से लाइने बनागी इस वह लाइने जो है सब्सक्राइब की वह यहां क्लास बाउंडरी से आके एंड होती है तो यहां से इस से और इस तरीके से यहां से इस तरीके से लाइना जाई यहां पर यह सी लाइन आई भी है मेरी लाइन तो एड़ी वेड़ी है आप लोगने सीधी सीधी लाइन बना आप यह इस तरीके से आए अब आखरी काम जो हमारा में काम है उन पॉइंट्स को जोईन कराने बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के ज़िए सब्सक्राइब कर लिण को जोईन करंगे और यहां पिर तीसरे को इस छोर्ते को जोइन को इस पाइंट सब्सक्राइब करना होते हैं तो यह बन गया हमारे पास आज के लिए इतना रखते हैं वीडियो तोड़ी सी लंबी होगी है क्वेस्टन जारा लेंड दीता सब्सक्राइब तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें अला अफूस